Welcome dear friend, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका Pal pal real vlog में। तो आज का टॉपिक बहुत ही खास होने वाला है कि सर्दियों में जो मोटे मोटे कपड़े होते हैं, रजाई, कंबल, गद्दे, तकिए, इनमें ना बहुत बुरी बैड स्मेल आने लगती है, क्योंकि इन्हें हम रोज़ रोज़ क्लीन नहीं कर पाते हैं। और क्या होता है कि सर्दियों में धूप भी बहुत कम निकलती है, निकलती है तो कुछ समय के लिए निकलती है। तो इनमें जब स्मेल आने लगती है तो इनकी स्मेल को कैसे कम किया जाए, तो सबसे पहले ये मैं आपको बता रही हूँ। सबसे पहले जब धूप निकलती है तो मैं, मैं मतलब मेरा डेली का यही काम होता है कि सबसे पहले मैं जो हमारे कंबल होते हैं, रजाई होती है, तो उसे मैं डेली धूप दिखाती हूँ। और जैसे ये बेड का गद्दा हुआ मोटा वाला, इसे मैं केवल महीने में एक बार धूप दिखाती हूँ, क्योंकि ये छत पे लाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है इसे लाना। तो ये महीने में केवल एक ही बार इस पर, इस तरीके के गद्दे पर हम धूप दिखाते हैं। बाकी जो रजाई कंबल होते हैं इन्हें मैं एक घंटे के लिए ज़रूर छत पे डाल के जाती हूँ, जिससे ये होता है कि इनमें धूप लगती रहे और इसमें जो कीटाणु वगैरह ना पनपने पाएँ और इसकी जो बैड स्मेल होती है धूप से वो भी रिमूव हो जाए। और दो घंटे यहाँ पर मैंने छोड़ दिया था क्योंकि धूप और अच्छी थी आज, तो एक घंटे की बजाय मैंने दो घंटे यहाँ पर छोड़ा है। और इसके बाद मैं ले जाने के लिए आ गई थी इन्हें। तो क्या करना है, हमें ले जाने से पहले थोड़ा इस तरीके से झटक देना चाहिए कंबल को, ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत गर्दा धूल रहती है तो वो सारी इसमें से निकल जाए। तो यहाँ पर जो मैंने सबसे पहले मेरा काम होता है कि यहाँ पर जहाँ पर मैं अपने कपड़े डालती हूँ ये नीचे, तो यहाँ पर मैं जब डालती हूँ पहले मैं यहाँ पर ना एक बाल्टी पानी से धो के जाती हूँ, तब उसके बाद मैं अपने कपड़े यहाँ पर डालती हूँ। ये मेरा डेली का रूटीन है। तो अब यहाँ पर मैं कंबलों की तह बनाने लगी थी क्योंकि धूप अच्छी थी और मुझे बैठने में भी थोड़ा सा अच्छा लग रहा था, लेकिन काम बहुत सारे थे, सभी काम करने होते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं इन्हें उठा कर ले जाती हूँ और उसके बाद हमें क्या करना होता है वो भी मैं आपको बताऊँगी। जैसे मैं करती हूँ वही आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो वैसे धूप निकलती नहीं है, लेकिन कुछ लोगों की प्रॉब्लम होती है कि जैसे फ्लैट वगैरह में रहते हैं, कई कई मंजिल पर रहते हैं, तो वो इन सब चीज़ों को धूप नहीं लगा सकते। तो कोई बात नहीं है, आप महीने में पंद्रह दिन में एक बार धूप ज़रूर लगाएं और इन्हें ऐसी जगह पर सुरक्षित रखें, जब रखें तो जहाँ पर थोड़ी बहुत हवा रोशनी जाती हो। कोशिश करें कि धूप लगाएं इसे, अगर धूप नहीं है तो वो प्रॉब्लम हो जाती है, वो मजबूरी हो जाती है, उसमें कुछ नहीं किया जा सकता, उसमें केवल ये किया जा सकता है तो इन्हें आ, मतलब जल्दी जल्दी क्लीन कर पाएँ, या मतलब एक सेट से दो सेट रखें कंबल के हम, तो इस तरीके से हम एडजस्ट कर पाते हैं। लेकिन जिनके पास सिंगल होता है तो इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ यहाँ पर, आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो बस इस रजाई को मैं उठा लेती हूँ और मैंने जो कंबल का खोल है और इस रजाई का खोल है उतार कर मैंने धो दिया है और ये चूहों ने काट दी है हमारी रजाई, तो आप इसे इग्नोर कीजिएगा। बस इसे देखते हैं, अगले साल भरवाते हैं दोबारा से इसे रजाई को, इसका खोल हटा दें क्योंकि अभी अच्छा नहीं लग रहा, ये चूहे ने काट दिया था रजाई। तो इस तरीके से मैं सबको फोल्ड कर लेती हूँ और नीचे जाके इन पे मैं चढ़ाऊँगी खोल। और ये जो पिंक वाला कंबल है तो इसका खोल मैंने कल ही चढ़ाया था, इसलिए मैंने ये धुला नहीं है, केवल यहाँ पर डाल दिया था छत पर। और दूसरे वाले वाइट वाले कंबल का खोल और ये रजाई का मैंने धो के डाल दिया है। और इस गद्दे को अब हम ले जाएंगे नीचे, अभी हम अपना बिस्तर दोबारा से सेट करेंगे जाके। तो ऐसा करने से दो फ़ायदे हो जाते हैं मेरे, एक तो मतलब थोड़ा सा वर्क भी हो जाता है लेडीज़ों का जो फिट वगैरह रहते हैं उस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले सुबह में उठकर नाश्ता पानी रोटी बनाकर उसके बाद ना मैंने ये कंबल के खोल, रजाई के खोल धो के डाल दिए थे। तो ये लगभग सूख ही चुके हैं, थोड़ी बहुत मुझे नरमाई यहाँ पे दिख रही है इसमें, तो ये भी सूख जाएंगे और मैं थोड़ी सी देर में इसे ले जाऊँगी, फिर इनके ऊपर लगा दूँगी मैं कंबल के। तो यहाँ पर मैं हफ्ते भर में ज़रूर वॉश करती हूँ इनके जो कवर होते हैं ना, तो मैं इन्हें कोशिश करती हूँ ज़रूर वॉश करूँ, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा स्मेल होती है, क्योंकि ये सबसे ऊपर रहते हैं कंबल के, तो इनमें बहुत ज़्यादा धूल वगैरह भी होती जाती है। तो कोशिश करती हूँ मैंने जल्द जल्दी वॉश करूँ। लेकिन इस तरीके के जो वो होते हैं गद्दे, इन्हें वॉश तो नहीं कर सकते, लेकिन इसके कवर को हमें पंद्रह दिन में एक बार क्लीन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि यही गंदे होते हैं। तो बस अब मैं यहाँ पर बेड पे डालने के बाद इस पर धुली हुई चादर बिछा देती हूँ और एक हफ्ते में दो बार मेरी चादर धुलती ही धुलती है जाड़ों में। और जो गर्मियाँ होती हैं, गर्मियों में तो मेरी चादरें तीसरे दिन ज़रूर धुलती हैं, कभी-कभी रोज़ भी धो देती हूँ। तो इस तरीके से हम अपने बिस्तर को, अपने ओढ़ने वाले कपड़े को थोड़ा क्लीन रख सकते हैं। ये सब हमारी ही जिम्मेदारी होती है कि हम अपने कपड़ों को कैसे हम क्लीन रख सकते हैं। अगर ज़्यादा ज़्यादा दिनों पर वॉश करते हैं तो परेशानी हमें लोगों को होती है, क्योंकि कीटाणु वगैरह रहते हैं तो बीमारी बीमारी बच्चों को और हमें भी होने का डर रहता है। तो इस तरीके से ये मैंने आपको अपना रूटीन बताया है जो मैं मतलब जाड़ों में करती हूँ। तो इस तरीके से देखिए, अब मैंने यहाँ पर इन पे तो तय बना के नहीं रखूँगी और ये जो रजाई है इस पर मैं खोल लगा दूँगी। और जो खोल मेरा ऊपर रखा हुआ है जो छत पे मैं छोड़ के आई थी, जब वो सूख जाएगा तो मैं कंबल पे लगा दूँगी। तो इस तरीके से सबको मुझे एडजस्ट करना है अभी। तो ये मैं इसलिए करती रहती हूँ क्योंकि हमारी एक्सरसाइज वगैरह भी हो जाती है, हमें टाइम नहीं मिलता है अलग से एक्सरसाइज, व्यायाम, योगा करने का। तो इस तरीके से हमारा शरीर भी फिट बना रहता है। तो यहाँ पर मैं इसे पहले साइड रख देती हूँ और ये वाला खोल मैं चढ़ाऊँगी इस रजाई के ऊपर। ये वाला खोल जो है ये रजाई का है, तो ये रजाई के ऊपर ही लग जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ये पहले ही वॉश करके रखा हुआ था।
वैसे दो दो खोल है मेरे पास, लेकिन जौन सा समय पर मिलता है मैं वही वाला लगा देती हूँ। और अब मैं इन्हें फिर मतलब कैसे करती हूँ, ये एक मैं अपने अपना जुगाड़ बता रही हूँ आपको। तो इस तरीके से जो नहाने की साबुन होती है तो इनके जो कवर में ना मैं थोड़े थोड़े ना आ, मतलब होल कर देती हूँ, पतले पतले से होल किसी सुई या पिन वगैरह से, तो इनमें जो खुशबू होती है ना तो खुशबू निकलती रहती है। तो मैं क्या करती हूँ, इन साबुन की जो बट्टी होती है तो मैं इन्हें इन रजाई गद्दों में रख देती हूँ। और मेरा काम ये रहता है कि मैं एक बार इस तरीके से जो बॉडी पे लगाने वाला, शरीर पे लगाने वाला पाउडर होता है, उसे मैं थोड़ा थोड़ा सा ज़रूर डालती हूँ इसके ऊपर, ताकि इसमें थोड़ी बहुत भी स्मेल हो तो वो निकल जाए। इससे क्या होता है, हमारे जो कपड़े होते हैं उनमें भीनी भीनी सी खुशबू आती है और ओढ़ने में भी बहुत अच्छा लगता है, मतलब एक खुशबू सी बनी रहती है। अगर आपके पास ओडोनिल है तो आप उसे ज़रूर रखिएगा कपड़ों में, थोड़ी सी देर के लिए रखिएगा, उससे ना खुशबू बहुत अच्छी महक मतलब कपड़ों में आ जाती है। तो मेरे पास ओडोनिल मेरा ख़त्म था यहाँ पर, मैं हस्बैंड जी को बोल भी रही थी तो वो नहीं ला के दी, याद नहीं रही उनकी। तो मैं ये चीज़ें कुछ घर में अपने ज़रूर रखती हूँ ताकि जाड़ों में जो बैड स्मेल होती है हमारे गर्म कपड़ों में वो ना आए और हमारे घर में खुशबू बनी रहे। तो बस यहाँ पर मैं रख दी हूँ सारे मोटे मोटे कंबल और रजाई वगैरह उठा के, जब जिसे ओढ़ने होंगे तो वो यहाँ से उठा के ओढ़ लेंगे। इस तरीके से हम अपने कपड़ों को काफ़ी हद तक कीटाणु फ्री रख सकते हैं, क्लीन रख सकते हैं और बदबू फ्री भी रख सकते हैं। इससे पहले मैंने रजाई और गद्दे की clining करनी बताई कि clining कैसे कर सकते हैं, तो वो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर रखी है। अगर आपका मन है तो आप उसे मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसमें मैंने केवल clining बताई है और इसमें मैंने अपना डेली का काम बताया कि मैं जो रजाई गद्दे होते हैं उन्हें क्लीन करने की और बदबू फ्री करने की कैसे कोशिश करती हूँ। तो इस तरीके से क्लीन भी बने रहते हैं और इनमें स्मेल भी नहीं आती है। तो बस यहाँ पर मेरा काम हो जाता है अब ख़त्म। तो इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियो मैं अपने चैनल पर डालती रहती हूँ फ्रेंड। आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और रोज़ आते हैं तो लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कि आज की वीडियो से आपको कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है या नहीं मिली है। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आगे दीजिए टाटा, बाय बाय।